दोस्तों, EPFO यानी कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने करोड़ों खाता धारकों को बड़ी खुशखबरी देते हुए एम्प्लॉय provident fund यानी ईपीएफ पर ब्याज दर बढ़ा दिया है। रिपोर्ट के मुताबिक एम्प्लॉय provident fund ऑर्गेनाइजेशन ने 8.15% की दर से ब्याज देने का फैसला कर लिया है। इससे पिछले वित्त वर्ष के लिए EPFO की ओर से 8.10% की दर से ब्याज दिया जा रहा था। एम्प्लॉय provident fund ऑर्गेनाइजेशन की ओर से वित्त वर्ष 2022-23 के लिए ईपीएफ खाता धारकों के लिए 8.15% की ब्याज दर देने का फैसला लिया गया है। इस तरह से देश को 6 करोड़ से अधिक ईपीएफ खाता धारकों को बढ़ा हुआ ब्याज मिलेगा और उनके खाते में ज्यादा पैसे आएंगे। 2021 से 2022 के लिए EPFO ने ब्याज दरों को घटाकर 8.1% कर दिया था, जो पिछले 4 दशकों के निचले स्तर पर आ गया था। वित्त वर्ष 2020-21 में ये 8.5% पर रहा था। पिछले साल यानी साल 2021-22 के लिए ये दर 8.1% पर रही थी और ये ब्याज दर पिछले 40 सालों में सबसे कम रही थी और सरकार के इस फैसले से काफी विरोध भी किया गया था। सेंट्रल बोर्ड ऑफ स्टडीज की ओर से जैसे ही ब्याज दरें तय की जाती है, वित्त मंत्रालय को इन ब्याज दरों के प्रभाव में आने का नोटिफिकेशन निकालना होता है। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन बोर्ड की 2 दिवसीय बैठक 27 मार्च 2023 से शुरू हुई थी। अनुमान के मुताबिक EPFO के करीब 6 करोड़ सदस्य हैं और EPFO करोड़ों कर्मचारियों के 27.73 लाख करोड़ रुपए को मैनेज करती है। आज इस खबर के आने के बाद से देश के 6 करोड़ खाता धारकों को बड़ी खुशखबरी मिली है। आज श्रम मंत्री भूपेंद्र यादव 2022-23 के ईपीएफ रेट का ऐलान कर सकते हैं। आपको बता दें कि मार्च 2020 में EPFO ने साल 2019-20 के लिए ब्याज दर घटाकर 8.5% कर दी थी, जो इसके पिछले 7 सालों का सबसे निचला स्तर था। साल 2018 से 19 में EPFO की ब्याज दर 8.65% पर रही थी। दोस्तों, हर साल मार्च में सीबीटी की बैठक में ब्याज दरों पर फैसला होता है। पिछले साल EPFO को अच्छी कमाई हुई थी, इसलिए इस बार ब्याज दरों में बढ़ोतरी की उम्मीद की जा रही है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए janta kee awaz.
Janta kee awaz YouTube channel को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं।